Best laptop under thirty thousand and forty thousand October 2022 की लिस्ट लेके मैं आ गया हूँ इस वीडियो में। मैंने थोड़ा सा डिले कर दिया क्योंकि अभी सेल वगैरह भी चल रही थी। आप में से बहुत सारे लोगों ने बहुत अच्छे अच्छे लैपटॉप्स खरीदे भी होंगे मेरे पिछले वीडियोस वगैरह को देखकर। तो अभी अगर इनकेस आपने नहीं खरीदा और अगर अभी दिवाली सेल वगैरह में खरीदने का प्लानिंग कर रहे हो तो ये लिस्ट आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। Hello guys, I am Vishal from TechZonical. अब शुरू करते हैं। तीस हज़ार और चालीस हज़ार का बजट सेगमेंट जो है ना काफ़ी ज़्यादा कॉम्पिटिटिव हो जाता है और ऐसे में आपके लिए डिसाइड करना लैपटॉप काफ़ी मुश्किल भी हो सकता है। तो उसी मुश्किल को आसान करने के लिए मैं इस वीडियो में ऐसे लैपटॉप्स आपको लिस्ट करके बताऊंगा जिनके प्राइस सच में थोड़े ड्रॉप वगैरह भी हुए हैं और अगर किसी कार्ड वगैरह का डिस्काउंट लगा के आपको और भी सस्ता मिल जाए तो और भी अच्छी बात रहेगी। सभी लैपटॉप का लिंक वगैरह आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप मेरी वेबसाइट पर भी जा सकते हो। मेरी वेबसाइट पर जाने के लिए गूगल पे जाके आपको सिंपली टाइप कर देना है TechZonical, जो पहला रिजल्ट आएगा वो मेरी वेबसाइट है और यहाँ पर लैपटॉप्स में जाके आप देख सकते हो best laptops under 40000 या फिर 30,000, दोनों ही सेगमेंट को मैंने अपडेट करके रखा है। बहुत ही लंबी सी लिस्ट नहीं मैंने प्रोवाइड की है और यही सारे लैपटॉप्स मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो अंत तक जरूर देखना। तीस हज़ार के प्राइस सेगमेंट में वैसे अगर आपको लैपटॉप ना ही लेना हो तो अच्छा रहेगा, आप पैंतीस हज़ार तक जाओ तो ज़्यादा अच्छा रहता है, हर बार मैं ये बात बोलता हूँ। लेकिन इस बार इंटरेस्टिंग फैक्ट कि कुछ लैपटॉप जो पैंतीस हज़ार के थे ना वो भी तीस हज़ार में मिलने लगे हैं, तो वो काफ़ी इंटरेस्टिंग बात हो गई। पहला लैपटॉप इन्फिनिक्स का X1, ये पिछले महीने भी था लिस्ट में, काफ़ी अच्छा है। इसमें थोड़ा सा प्राइस ड्रॉप और भी हो गया, एक हज़ार रुपये का, उनतीस हज़ार का मिल रहा है फ्लिपकार्ट वगैरह पे। इसमें आपको आठ जी बी रैम, दो सौ छप्पन जी बी की एस एस डी और I three का टेंथ जनरेशन वाला प्रोसेसर मिलता है। लेकिन इस लैपटॉप की बिल्ड क्वालिटी वगैरह काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, तो ये लैपटॉप खरीदना तीस हज़ार के बजट में मेरे ख्याल से सबसे ज़्यादा सुटेबल रहेगा, क्योंकि यहाँ पर आपको अच्छा खासा I P S display भी मिल जाता है, वो अच्छी चीज़ होती है यहाँ पर। अगला लैपटॉप मैं जो आपको बताना चाहूँगा ये भी तीस हज़ार के अंदर में मिल रहा है अभी, ऑनर का मैजिक बुक X fifteen. ये पंद्रह इंच का लैपटॉप है, आठ जी बी की रैम, दो सौ छप्पन जी बी की यहाँ पर एस एस डी मिल जाती है आपको और बहुत ही लाइट वेट सा लैपटॉप है, एल्यूमिनियम डिजाइन का लैपटॉप है। इसमें भी वही I three का टेंथ जनरेशन वाला ही प्रोसेसर लगा हुआ है और आपको सबसे सरप्राइजिंग फैक्ट कि यहाँ पर ये I P S display भी प्रोवाइड किया जा रहा है पंद्रह इंच के डिस्प्ले में। ये काफी रेयर सा कॉम्बिनेशन होता है और इसमें आपको फास्ट चार्जिंग वगैरह का सपोर्ट मिल जाता है। मैंने पिछले महीने भी इसी लैपटॉप्स को, इन दोनों लैपटॉप्स को अच्छे से रिकमेंड किया था, क्योंकि इस प्राइस पॉइंट पे इससे अच्छे वैल्यू फॉर मनी लैपटॉप्स मुझे और कोई भी नहीं लगते हैं। लेकिन इनकेस आपको ऐसे ये लैपटॉप के नए ब्रांड्स पे इतना भरोसा ना हो तो आप एसर का एक्सटेंसा वर्जन खरीद सकते हो, एसर का एक्सटेंसा, लेकिन इसमें आपको I P S display वगैरह नहीं मिलता है। यहाँ पर पंद्रह इंच का ये भी लैपटॉप है, चार जी बी की ही रैम मिलती है। अब यहाँ पर उतनी ज़्यादा वैल्यू मुझे नहीं दिखाई देती है, लेकिन ये भी तीस हज़ार के बजट सेगमेंट में काफ़ी सही है। सबसे हाईलाइटेड बात यहाँ पर यह हो जाती है ना कि आपको इस प्राइस रेंज में सबसे अच्छा सा प्रोसेसर मिल जाता है, क्योंकि ये बहुत ही रेयर है आज की डेट में भी।
यहाँ पर फिर भी रैम पे थोड़ा कंप्रोमाइज़ कर लिया गया है। अगला लैपटॉप मैं जो आपको बताना चाहूँगा ये है एचपी की तरफ से। अब इस एचपी के लैपटॉप की खासियत क्या है ना कि कुछ खास बात यहाँ पर है नहीं। <laughs> इसमें आपको ऐसा मल्टी थ्रेडिंग वाला प्रोसेसर नहीं मिलता है। यहाँ पर I three या I three tenth generation ऐसा कुछ नहीं है। इसमें आपको सिर्फ इंटेल का पेंटियम क्वाड कोर प्रोसेसर ही मिलता है। ये मल्टी थ्रेडिंग की सपोर्ट वाला प्रोसेसर नहीं है, लेकिन क्योंकि आपको एचपी की तरफ से एक ब्रांड रिलायबिलिटी फैक्टर मिलता है, इस वजह से इस लैपटॉप का प्राइस ऑलमोस्ट इस प्राइस पे जस्टिफाइड है। इसका मॉडल नंबर आप यहाँ पर देख सकते हो और ये two fifty six G B S S D के साथ में आता है और साथ में आपको आठ जी बी की रैम भी मिल जाती है। विंडोज़ इलेवन और एम एस ऑफिस का भी सपोर्ट यहाँ पर दिया गया है। लेकिन अगेन एक बात आप ध्यान में रखना, यहाँ पर I P S display वगैरह नहीं है, तो उतना सा कंप्रोमाइज़ आपको करना पड़ सकता है। अगला लैपटॉप जो एक फाइनल रहेगा तीस हज़ार के प्राइस सेगमेंट में, लेनोवो का IdeaPad Slim 1। ये लैपटॉप काफ़ी सही है, एक अच्छे ब्रांड की तरफ से भी आता है। यहाँ पर राइजन थ्री का प्रोसेसर मिलता है जो कि मल्टी थ्रेडिंग वगैरह का सपोर्ट यहाँ पर मिलता है आपको, लेकिन ये प्रोसेसर थोड़ा सा पुराना है। जो I three tenth generation है ये ऑलमोस्ट उतना ही अच्छा है, थोड़ा सा उससे बेटर हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर आपको पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। विंडोज़ 11 और एम एस ऑफिस का भी सपोर्ट मिलता है। इसमें थ्री मंथ्स का गेम पास भी दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ हो जाती है। अब इस लैपटॉप में भी आपको ऐसा I P S display वगैरह नहीं मिलता है, लेकिन आपको एक ब्रांड रिलायबिलिटी फैक्टर मिल जाएगी यहाँ पर और काफ़ी सही लैपटॉप है ये भी, बिल्ड क्वालिटी वगैरह इसकी भी काफ़ी सही है। ये तो बात हो गई तीस हज़ार के प्राइस सेगमेंट की, लेकिन चालीस हज़ार के सेगमेंट में ना बहुत ही सही लैपटॉप्स मुझे इस महीने के लिए दिखाई दिए हैं। जो सबसे पहला लैपटॉप मैं आपको रिकमेंड करूंगा, आंख बंद करके आप ये खरीद लो, इससे अच्छा कोई भी लैपटॉप इस समय चालीस हज़ार में नहीं मिलेगा आपको। realme Book Slim, ये है I three eleven generation के साथ आने वाला लैपटॉप, आठ जी बी की रैम, दो सौ छप्पन जी बी की S S D, Windows ten home का सपोर्ट यहाँ पर दिया गया है, जो कि ऑफकोर्स अपग्रेड हो जाएगा। चौदह इंच का लैपटॉप है, वन पॉइंट थ्री के जी का वेट है, लेकिन इसकी सबसे इंटरेस्टिंग बात होती है टू के रेजोल्यूशन का I P S display, वो भी hundred percent S R G B के साथ। उसके साथ ही इसमें आपको पूरा फुल मेटल डिज़ाइन मिलता है, फिंगरप्रिंट रीडर मिलता है। इस लैपटॉप में वो सब कुछ है जो कि एक हाई एंड प्रीमियम लैपटॉप में होना चाहिए। इस वजह से इस लैपटॉप को लेना बेस्ट डील रहेगा इस प्राइस पॉइंट पे। अगला लैपटॉप में जो 40,000 के सेगमेंट में आपको रिकमेंड करना चाहूँगा एफ क्यू का one zero eight nine A U. ये काफ़ी महीनों से मेरे इस लिस्ट में रहता ही रहता है। अगर आपको सब कुछ बैलेंस सा स्पेसिफिकेशन चाहिए तो this is the laptop you should go with. Fifth generation का यहाँ पर राइजन थ्री प्रोसेसर लगा है, आठ जी बी की रैम, पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी और I P S display भी यहाँ पर मिलता है आपको। विंडोज़ इलेवन इन the box मिल जाएगा पहले से ही प्री इंस्टॉल्ड होकर, आपको कोई भी समस्या यहाँ पर नहीं होने वाली है। और इस लैपटॉप को काफ़ी लोगों ने खरीदा है मेरे ही रिकमेंड करने पर, तो आप इसे कंसिडर कर सकते हो। अगला लैपटॉप मैं जो आपको बताना चाहूँगा Dell Vostro 3420, पिछले महीने के लिए भी ये लिस्ट में था। I three eleven generation के प्रोसेसर के साथ में आने वाला लैपटॉप है ये। आठ जी बी की रैम, पाँच सौ बारह जी बी की एस एस डी यहाँ पर भी मिल जाती है। चौदह इंच का डिस्प्ले है, लेकिन वो डब्ल्यू वी ए डिस्प्ले है। एम एस ऑफिस 2021 का सपोर्ट दिया गया है, विंडोज़ 11 का सपोर्ट दिया गया है और ये लैपटॉप काफ़ी लाइट वेट भी है। लेकिन आपको ऐसे डेल के ब्रांड पे ही जाना है तो ये लैपटॉप कंसिडर करना उतना वैल्यू फॉर मनी मुझे नहीं लगता है। जो एच पी वाला मैंने बताया वो सबसे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी था। और इनकेस अगर आपको ब्रांड पे नहीं जाना है तो realme Book best laptop रहेगा वो 40,000 के अंदर। अगला लैपटॉप मैं बताना चाहूँगा आपका एच पी का 15S, एग्जैक्ट मॉडल नंबर आप स्क्रीन पे देख सकते हो, ये भी कुछ महीने मेरे लिस्ट में था, अभी इससे ज़्यादा बेटर डील मुझे नहीं लगती। यहाँ पे दो हज़ार रुपये और भी ऑफ मिल जाएंगे आपको अगर आप अभी ख़रीदते हो तो। एच पी का फिफ्टीन एस, बस इसमें जो है ना एंटी ग्लेयर डिस्प्ले मिलता है, ऐसा आई पी एस डिस्प्ले नहीं है। आठ जी बी की रैम, पाँच सौ बारह जी बी की S S D, Ryzen three fifty three hundred U वाला प्रोसेसर लगा है। एग्जैक्टली वही स्पेसिफिकेशन है जो कि एच पी फोर्टीन एस की थी, सिर्फ ये पंद्रह इंच का लैपटॉप है और आई पी एस डिस्प्ले यहाँ पर नहीं दिया गया है। और चालीस हज़ार के बजट में जो फाइनल लैपटॉप मैं रिकमेंड करना चाहूँगा इस महीने के लिए वो है Redmi Book Pro। इसका सबसे हाईलाइटिंग रीज़न ये है कि ये आई फाइव इलेवेंथ जनरेशन के साथ में आता है। आपको सिर्फ चालीस हज़ार रुपये में बेस्ट अवेलेबल प्रोसेसर मिल रहा है, आई फाइव इलेवेंथ जनरेशन का लेटेस्ट प्रोसेसर, आठ जी बी की रैम, पाँच सौ बारह जी बी की S S D, Windows ten home का सपोर्ट और एम एस ऑफिस का सपोर्ट यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है। लेकिन इस लैपटॉप में ना आई पी एस डिस्प्ले नहीं है, आपको ये बात थोड़ी सी ध्यान में रखनी होगी। लेकिन ये वही पंद्रह इंच के लैपटॉप में अक्सर आई पी एस डिस्प्ले नहीं होते हैं, तो उस बात को भी कंसीडर करते हुए ये लैपटॉप लेना बेस्ट डिसीजन रहेगा। बस यहाँ पर एक बात आप ध्यान में रखना, ये एच सीरीज़ का प्रोसेसर है और एच सीरीज़ के प्रोसेसर जो होते हैं इंटेल के, उसमें थोड़ी सी जो है हीट डिसिपेशन ज़्यादा होती है। उसका रीज़न ये है कि इनकी परफॉर्मेंस भी ज़्यादा अच्छी होती है। तो आपको इतनी सी बात ध्यान रखनी है अगर आप ये Redmi Book ले रहे हो। बाकी आपको जितने भी लैपटॉप मैंने बताए ना, सभी का लिंक वगैरह डिस्क्रिप्शन दिया है और मेरी वेबसाइट पे दिया है, दोनों जगह आप चेक चेक कर लेना। बाकी इस लैपटॉप का दूसरा पार्ट भी आएगा, अगर आपका बजट थोड़ा ज़्यादा हो, पचास साठ हज़ार रुपये या फिर सत्तर अस्सी हज़ार रुपये, तो इन तीनों वीडियोस को चेकआउट कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और भी ऐसे टॉपिक के साथ, तब तक के लिए good bye, thank you for watching, will see you again.